एक व्यक्ति ने कुआँ खोदा, एक कुआँ खोदा, तीस फुट की गहराई खोद दी और कुआँ बंद कर दिया, पानी नहीं निकला। उसने अगला कुआँ खोदा और वहाँ पे पैंतीस फुट की गहराई कर दी, लेकिन पानी नहीं निकला। फिर उसने तीसरा कुआँ खोदा और वहाँ पे उसने गहराई जो है वो सत्तर सॉरी चालीस फुट कर दी। फिर उसने एक और कुआँ खोदा, फिर उसने सत्तर कर दी। फिर उसने एक और खोदा, फिर उसने अस्सी कर दी, पानी नहीं निकल रहा था। फिर उसने एक एक और खोदा और वहाँ पे उसने नब्बे कर दी। ऐसे करते करते उसने नब्बे फुट तक ये ऐसे करते आठ कुएँ उसने खोद दिए, ठीक है, और उसे पानी नहीं निकला। तो बताओ दोस्तों, क्या वो क्या वो उसने ठीक किया? क्या उसने ठीक किया? यस, यही मैं आपसे सुनना चाहता था। अगर वो एक ही जगह एक ही कुएँ को अच्छे से खोदता तो आप गुना करिए उसको, कम से कम 200, 250, 300 फुट एक ही कुएँ में उतर जाता और पानी की प्रोबेबिलिटी 100 परसेंट वहाँ से निकल आती। अगर वो आठ कुएँ की खोदने की बजाय एक ही कुआँ खोदता। ऐसे ही जब हम निरंतर कोई कार्य करते हैं, जब हम किसी एग्जाम के लिए जा रहे हैं, तो उसका मतलब ये नहीं कि अभी हमने पुलिस के एग्जाम की तैयारी की, एक महीने तैयारी की, उसके बाद हमने बोल दिया ठीक है हमारा तो हुआ नहीं, फिर हमने अग्निवीर की की, फिर एक महीने तैयारी की, दो महीने, फिर नहीं हुआ, फिर सो गए, फिर हमने कोई और एग्जाम पकड़ा, फिर नहीं, फिर सो गए। ऐसे मत करिए। आप जब एक एग्जाम को पकड़िए, सिर्फ उसमें क्या होना चाहिए, जो आपका गाइड है, जो आपका उस्ताद है, जहाँ पढ़ते हो या आप नहीं भी पढ़ते हो, गुरु का मतलब सिर्फ ज्ञान है, शरीर नहीं है। कुछ ऐसे बच्चे भी हैं जो घरों से पढ़ के भी सिलेक्ट हो जाते हैं। जरूरी नहीं कि सौ परसेंट बच्चों को ही सबको कोचिंग चाहिए, ये जरूरी नहीं है। लेकिन कोचिंग होने से क्या होता है कि आपके मनोबल, आपकी स्ट्रेंथ बढ़ती है। इसलिए कोचिंग का सिस्टम चला, इसलिए गुरु परंपरा का चला कि आपके मनोबल को और ऊँचा किया जाए, जिससे आपकी बॉडी की स्ट्रेंथ, आपकी बौद्धिक क्षमता बढ़ जाए।